मैं अभी पहुंचा हूं बिस्पी प्रखंड के परसौनी उत्तरी पंचायत में और हमारे साथ एक मुखिया प्रत्याशी बातचीत करने के लिए यहां मौजूद है। इस मुखिया प्रत्याशी का नाम है प्रियंका झा। चलिए हम इनसे बात करते हैं और जानने का कोशिश करते हैं पंचायत में जनता के बीच किन मुद्दों पे वोट मांगने के लिए जाते हैं। तो चलिए हम सीधे बात करते हैं मुखिया प्रत्याशी से। सबसे पहले स्वागत है आपका V twenty four news channel पे।
जी धन्यवाद आप लोगों को मेरी तरफ से, पूरी टीम को भी और मेरे परसौनी उत्तरी पंचायत को भी, सबको मेरी तरफ से प्रणाम।
आप अपने बारे में बताएंगे कि कितना पढ़े लिखे हैं?
मैं दसवीं पास हूँ और यही हाई स्कूल में ही पढ़ी हूँ, क्योंकि मेरा मायका और ससुराल दोनों इसी पंचायत में है, इसलिए मैं पढ़ाई यहीं से की हूँ।
तो आपका मायके और ससुराल दोनों जो है परसौनी उत्तरी ही पंचायत में है।
जी बिल्कुल, इसी पंचायत।
ये प्लस पॉइंट है आपके लिए।
जी और और मैंने यहीं से मायका और ससुराल दोनों है, इसके वजह से मुझे इस पंचायत के बारे में कि कितनी सुविधा है इसमें, ये सब मैं जानती हूँ, मैं झेल चुकी हूँ, बस इसी सोच कर आगे बढ़ी हूँ।
तो जी। तो आप पंचायत में जब जनता के बीच वोट मांगने के लिए जाते हैं तो कौन से मुद्दे पे जनता से वोट मांगते हैं?
मैं बस यही बोलती हूँ अपने जनता, अपने जितने भी मेरे भाई बहन मतलब दादा जो भी हैं, मैं उनसे यही बोलती हूँ कि अगर अपने गांव में विकास लाना है, परिवर्तन लाना है, अगर अपने पंचायत को आगे विकसित करना है तो प्लीज़ हमारा मदद कीजिए, हमारा साथ दीजिए और वोट दीजिए। मैं आगे कुछ अलग करके दिखाऊंगी, इतना विश्वास कीजिए।
आपको क्या ऐसा लगा जिस वजह से आपने मुखिया पद के लिए नामांकन कराया?
मैं बस यही बोलती हूँ, मैं छोटे बहुत बचपन से ही इस पंचायत में रह चुकी हूँ, देख चुकी हूँ कि हमारा पंचायत अभी बहुत पीछे है और बहुत चीज़ की कमी है इस पंचायत में। जैसे सड़क भी है पर पानी पूरा बरसात में पूरा कीचड़ हो जाता है, कोई सुविधा नहीं है। नाला भी है पर है ही नहीं समझिए। स्कूल भी कम है, पढ़ाई अच्छे से नहीं होता है। मैं चाहती हूँ कि हर विद्यार्थी यहाँ पे शिक्षित हो, पढ़ाई लिखाई हो और जैसे हमारे सरकार बहुत सारी सुविधा सुविधा दी हैं हम गरीबों के लिए, वो उन तक नहीं पहुँच पाता है। हम सोचे कि वो सब दिखाएं थोड़ा करके, जैसे कि इंदिरा आवास है, उन लोगों को सरकार दी है सुविधा गरीबों के लिए, मगर उनके पास नहीं पहुंचता है, क्योंकि हमारा मुखिया बहुत सारे इंदिरा आवास देने से पहले घूस मांगते हैं, दस हज़ार बीस हज़ार, और जो उन गरीबों के पास नहीं है तो वो कहाँ से देंगे। यही सब सोच के मैं सोची।
मतलब आपका कहने का मतलब ये हुआ कि भ्रष्टाचार जो है आपके पंचायत में है।
जी जी बिल्कुल, भ्रष्टाचार से ये पंचायत भरा हुआ है, अस्वच्छ है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं इस पंचायत को भ्रष्टाचार से मुक्त करूँ और स्वच्छित बनाऊँ।
तो आपको पंचायत के जनता पे कितना उम्मीद है कि इस बार आपको मुखिया पद के लिए चुनेंगे?
मुझे उम्मीद है, मुझे पूरा उम्मीद है कि ये पंचायत अब ये चुनना, मुझे प, चुनना पसंद करेंगे, इसलिए क्योंकि मैं युवा कैंडिडेट हूँ और युवा का सोच थोड़ा अलग होता है। ये ध्यान में रखते हुए मैं चाहती हूँ कि इस पंचायत को मेरा साथ दे, जो कि मैं इस पंचायत में बदलाव लाऊं।
स्वास्थ्य पे क्या कहना है, स्वास्थ्य की क्या स्थिति है जो है सो परसौनी उत्तरी पंचायत में?
जी, स्वास्थ्य का क्या कहना, यहाँ तो हॉस्पिटल भी नहीं है एक सरकारी जो किसी भी इमरजेंसी में ले जा जा ले जाया जा सके, एंबुलेंस की सुविधा नहीं है और जैसे प्रदूषण ये मतलब जैसे मैंने बताया कि नाला नहीं है, सड़क अच्छा नहीं है, तो उसमें स्वास्थ्य कैसा होगा।
अगर आप मुखिया पद पे चुने जाते हैं अपने पंचायत से तो सबसे पहला काम कौन सा करेंगे? एक दो काम का नाम बताएं।
जी, बहुत सारा ऐसा काम है जो मैं ध्यान दूंगी, जैसे कि बूढ़ों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए वृद्धा पेंशन की सुविधा दी है सरकार, उन लोगों को दूंगी। गरीबों को जिस जैसे जिस गरीबों को ज़रूरत है, नल जल योजना है जैसे हमारे वार्डों में अभी तक चालू नहीं हुआ, उन सब पर ध्यान दूंगी।
आपके पंचायत में कितने वार्ड है और कौन कौन से गांव आते हैं?
हमारे पंचायत में बस दो ही गांव हैं, परसौनी और मुरलियाचक, और चौदह पूरे चौदह वार्ड हैं हमारे पंचायत में।
तो किस वार्ड में आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा विकास की ज़रूरत है?
देखिए, हर वार्ड में विकास की ज़रूरत ही है, क्योंकि पूरा किसी वार्ड में हुआ नहीं है अभी तक। कहीं कहीं मतलब सड़क बना, कहीं कहीं नहीं बना, तो ऐसे थोड़ी ना होता है। हमारे पूरे पंचायत में एक तरह से विकास होना ज़रूरी है, क्योंकि सारे सदस्य उसमें रहते हैं, जितने भी लोग रहते हैं सबको ज़रूरत है, शिक्षित की ज़रूरत है और बस स्वास्थ्य की ज़रूरत है। इसीलिए हर पूरे पंचायत को ज़रूरत है, स्वच्छ स्वच्छता की पूरे पंचायत को ज़रूरत है।
तो समाज में अभी तक आपके परिवार का क्या योगदान रहा है?
जी, बहुत सारे ऐसे योगदान हैं जो समाज तो जानती ही होगी, उनको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। समाज अच्छे तरह से हम लोगों को जानते हैं और मेरे परिवार को जानते ही हैं।
तो आप हमारे VOH twenty four News channel के माध्यम से परसौनी उत्तरी पंचायत के जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं बस यही संदेश देना चाहूँगी कि वो इस बार अपना वोट ना ख़राब करें, सोच समझ कर चुनें और हमारा साथ दें। उसके बाद आगे अगर कोई शिकायत हो तो हमें बताएं। मगर मैं ये यकीन बोल दे दूंगी, उनको भरोसा दूंगी कि ऐसा नहीं होने वाला है। जो भ्रष्टाचार हमारे पंचायत में है उसे मैं दूर करूंगी।
अब मुखिया निवेदक रोशन कुमार झा से हमारी बातचीत होगी और हम जानेंगे कि ये अपने पंचायत के बारे में क्या कहना चाहेंगे। जी, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
नमस्कार जी, आप लोगों का भी।
क्या कमी लगा पंचायत में जिस वजह से आपने मुखिया पद के लिए अपनी पत्नी को नामांकन कराया?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हमारे पूरी उत्तरी पंचायत की बात की जाए तो यदि पूरे ब्लॉक के अंदर हमारा सबसे कमज़ोर पंचायत परसौनी उत्तरी का है।
तो आप पे कितना भरोसा करें यहाँ की जनता कि आप अगर पद पे जीतेंगे तो आप सही ढंग से काम कर पाएंगे जितना अभी कह रहे हैं?
देखिए, हमारे साथ युवा संगठन हमारा हमारा पूरा युवा साथ है और जब हमने कुछ आगे अच्छा किया है तब हम पे भरोसा करके विश्वास किया जनता कि ठीक है जी आप खड़े होइए, नहीं तो आज तक सदियों से हमारे पंचायत के अंदर हमारा टोला होता है, उस टोला में दो तीन चार कैंडिडेट होता था। इस बार हमारे टोला से सिंगल कैंडिडेट हुआ।
कि
जी, तो आप फिलहाल अभी क्या कर रहे हैं?
हम अभी जॉब कर रहे थे, जॉब छोड़ करके बेवश होकर के आना पड़ा हमें कि नहीं, जो अपने लिए तो सब कमाता है, यदि कुछ जनता के लिए अच्छा करना है तो घर बैठ करके अच्छे तरीके से करना पड़ेगा। हमारी पूरी फैमिली जनता की सेवा कर रही थी।
गवर्नमेंट जॉब था या प्राइवेट?
प्राइवेट जॉब था, हम प्लांट हेड थे, लेवल स्टिकर का हमारा काम था। हमने जॉब छोड़ करके आए कि जनता का सेवा करना है, तन मन धन से करना है।
चुनाव चिन्ह तो आ गया होगा।
जी, आ गया है हमारा चुनाव चिन्ह टेंपू छाप है, चार नंबर पे है।
अच्छा। अभी हमारे साथ बातचीत कर रही थी प्रियंका झा, जो मुखिया प्रत्याशी है परसौनी उत्तरी पंचायत से, और आपने सुना कि ये पंचायत के प्रति कितने जागरूक है और अपने पंचायत में मुखिया पद पे जीतने के बाद क्या करना चाहती है। तो आप देख रहे थे VOH twenty four News का खास शो पंचायत चुनाव यात्रा। मैं अब्दुल कुद्दूस आपके साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।